नमस्कार, स्वागत है आपका केमिस्ट्री की दुनिया में। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट लेके आया हूँ। आपने सुना होगा, अगर आप खाना खाने के जस्ट बाद पानी पी लेते हैं तो ये खाना आपका जहर बन जाता है। तो हम पानी कब पिएं? खाना खाने के साथ पिएं, खाना खाने से पहले पिएं या एक घंटे बाद पिएं? इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपको आज केमिस्ट्री के लैंग्वेज में देता हूँ। ये आपका Stomach है, यहाँ पर ऊसोफेगस, जो भी आप Food खाते हैं वो ऊसोफेगस से होता हुआ Stomach में आता है और Stomach के अंदर होती है गैस्ट्रिक ग्लैंड्स। गैस्ट्रिक ग्लैंड्स इस Food को डाइजेस्ट करने के लिए हाइड्रोक्लोरिक एसिड HCl निकालती है। ये HCl क्या करता है, Food में अगर कोई बैक्टीरिया है उसको किल कर देता है और Stomach में जो इनएक्टिव एंजाइम है पेप्सिनोजन, उसको एक्टिव फॉर्म पेप्सिन में चेंज कर देता है, जिससे हमारा Food डाइजेस्ट होता है। लेकिन अगर आपने खाना खाने के जस्ट बाद पानी पी लिया तो जो एसिड निकला है ना वो डाइल्यूट हो जाएगा, मतलब उसकी जो पावर है वो कम हो जाएगी। सपोज कीजिए आप किसी शादी ब्याह में जाते हैं तो वहाँ पर कई बार रायता कम पड़ जाता है तो रायते में पानी मिला देते हैं। इससे क्या होता है, इससे जो रायता है उसके अंदर लस्सी के पार्टिकल्स कम हो जाते हैं और उसका टेस्ट काफ़ी फीका पड़ जाता है, उसमें पानी पानी नज़र आता है। इसी तरह से यहाँ पर होता है, एसिड की अमाउंट कम हो जाती है, जिससे हमारा जो Food है ना वो अगर तीन घंटे में डाइजेस्ट होना होता है तो छः घंटे लगा देता है, जिससे वो एक जहर का काम, जहर की तरह हो जाता है। इसलिए आप ध्यान रखें, जब भी आप खाना खाएं तो उसके एक घंटे बाद पानी पिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको कभी भी Stomach की कोई दिक्कत नहीं होगी, कभी आपको एसिडिटी नहीं होगी। इसके साथ मैं आपको एक बात और ऐड करूंगा कि जब आप खाना खाते हैं ना तो सुबह खाने के साथ अगर आप दही या लस्सी ले लेते हैं तो आपके जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो और स्ट्रॉन्ग हो जाता है, क्योंकि दही में क्या होता है, लैक्टिक एसिड, जो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को और भी स्ट्रॉन्ग कर देता है और आपका जो Food है वो बहुत जल्दी डाइजेस्ट हो जाता है। Thank you for watching, like and subscribe the channel, share the video. जय हिंद, जय भारत। Thank you.